नमस्कार, सत श्री अकाल, राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम आप लोगों को मेडिकल से रिलेटेड सारी जानकारी यहाँ पर आप लोगों को देते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, आप लोग comment कर रहे थे कि भाई जो कट ऑफ के ऊपर कोई वीडियो नहीं आ रही है, तो कट ऑफ के ऊपर आप लोगों को हम वीडियो बता देते हैं। और ये जो मैं कट ऑफ बताऊंगा ये आप लोगों के एग्जैक्ट कट ऑफ होने वाली है, इससे एक कट ऑफ ऊपर हो सकती है, वरना कट ऑफ आप लोगों की यही रहने वाली है। ठीक है, तो आखिर आप लोगों की जो BSC nursing वाले स्टूडेंट्स की जो है एग्ज़ाम 25 जनवरी 2022 को हो चुकी है और उसकी जो है पेपर और आंसर की भी आ चुकी है। और आप लोगों को पता भी चल गया होगा कि आप लोगों के जो है कितने सही हैं और कितने गलत हैं, तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा। ठीक है, और कल आपका जो है रिजल्ट भी आ जाएगा, यानी थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, सॉरी थर्टी फर्स्ट जनवरी को आप लोगों का जो है रिजल्ट भी आ जाएगा। ठीक है, <clears throat> अब हम बात करेंगे कि आप लोगों की जो गवर्नमेंट की जो कट ऑफ रहने वाली है वो क्या है, एसएमएस की कट ऑफ क्या रहेगी, साथ ही प्राइवेट कॉलेजों की क्या कट ऑफ रहने वाली है। और यहाँ पर हम बात करेंगे कि आप लोगों की जो फ़ीस है, आप लोगों की जो है फ़ीस वो कितनी लगने वाली है। फ़ीस की भी हम यहाँ पर बात करेंगे कि गवर्नमेंट कॉलेज में तो कितनी लगेगी और आप लोगों की जो प्राइवेट कॉलेज में आप लोगों की कितनी फ़ीस लगने वाली है। इन सारी चीज़ों की हम यहाँ पर बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटे बटन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ पर हम लैब असिस्टेंट, लैब असिस्टेंट्स की जो क्लासेज हैं वो चालू कर रहे हैं, तो अगर आप लोग कोई भी लैब असिस्टेंट्स की तैयारी करना चाहता है तो आप हमारे चैनल के थ्रू कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को BSC nursing में जिस तरीके से हमने आप लोगों को इम्पोर्टेंट पार्ट पढ़ाए थे उसी तरीके से हम यहाँ पर आप लोगों को तैयारी करवाएंगे। ठीक है, तो चलो अब हम बात करते हैं कि आप लोगों की फ़ीस क्या रहने वाली है। और आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को पहले तो सबसे पहले सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, साथ ही घंटे बटन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लो। और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो और आप लोगों को ताकि बेहतरीन जानकारी यहाँ पर मिलती रहेगी। ठीक है, तो अब देखिए BSC nursing वाले स्टूडेंट्स की एग्ज़ाम तो लग चुकी है और एग्ज़ाम के बाद आप लोगों के आंसर की भी आ चुकी है। भाई अब आपकी जो कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है, तो कट ऑफ की हम बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्राइवेट कॉलेज की। किसकी? सबसे पहले हम प्राइवेट कॉलेज की बात करेंगे और उसके बाद में हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात करेंगे। क्या? क्योंकि यहाँ पर आप लोगों के, मुझे पता है आप लोगों के जो नंबर होंगे वो, वो फोर्टी से यानी चालीस से और लगभग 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 अगर हम बात करें साठ के लगभग आप लोगों के क्या आ रहे हैं, नंबर आ रहे हैं। ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स हैं उनके यही नंबर आ रहे हैं, फोर्टी टू सिक्सटी के लगभग आप लोगों के जो है नंबर यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है। तो अब आप लोगों को जो कौन सी कॉलेज आप लोगों को मिलेगी, कौन सी कॉलेज आप लोगों को चूज करनी चाहिए, ठीक है। देखो सबसे पहले तो मैं बात करूंगा किसकी, सबसे पहले मैं बात करूंगा प्राइवेट कॉलेज की। किसकी? प्राइवेट कॉलेज की अगर बात करूं तो सबसे पहले प्राइवेट कॉलेज में आपको मैं फ़ीस का जो मामला है वो बता देता हूं। तो आप लोगों की जो फ़ीस लगेगी प्राइवेट कॉलेज के अंदर आप एडमिशन लेते हैं, इसके अकॉर्डिंग आप लोगों का प्राइवेट कॉलेज में अगर एडमिशन हो जाता है तो आप लोगों की जो फ़ीस लगने वाली है वो जो बॉयज़ हैं उनकी जो फ़ीस लगेगी वो कितनी लगेगी, तो प्राइवेट कॉलेज में आपकी जो फ़ीस लगेगी वो लगेगी सत्तर हज़ार रुपये। आप सभी को पता होगा सत्तर हज़ार रुपये आप लोगों की फ़ीस लगने वाली है, ठीक है। गर्ल्स की यहाँ पर थोड़ी फ़ीस में कटौती हो सकती है, वरना सत्तर हज़ार ही लगेगी। देखिए इस एग्ज़ाम को देने का फ़ायदा बस यही होता है कि आप लोग अगर प्राइवेट कॉलेज चूज कर रहे हैं तो आप लोगों को जो है यहाँ पर डोनेशन नहीं देना पड़ेगा। अगर आप लोगों को प्राइवेट कॉलेज मिल रहा है तो आप लोगों को डोनेशन यहाँ पर देने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ इसके अकॉर्डिंग आप लोगों को कॉलेज मिल जाता है, ठीक है। तो फीस की यहाँ पर बात हुई कि अगर आप लोगों को प्राइवेट कॉलेज मिल रहा है, देखिए प्राइवेट कॉलेज अगर आप लोगों को मिल रहा है तो आप लोगों की फ़ीस जो है वो सत्तर हज़ार रुपये लगेगी पर ईयर के, ठीक है। जबकि गवर्नमेंट कॉलेज में आपकी जो फ़ीस लगेगी, देखिए एसएमएस की मैं बात नहीं कर रहा अभी, अभी मैं एसएमएस की बात नहीं कर रहा। देखिए सबसे पहले आप लोगों की जो फ़ीस लगेगी वो कितनी लगने वाली है, तो देखो फ़ीस की मैं बात करूं, फ़ीस की मैं बात करूं किसमें, फ़ीस की अगर मैं बात करूं यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज में तो आपकी जो फ़ीस लगेगी वो लगेगी इक्यावन हज़ार रुपये। कितनी लगेगी? इक्यावन हज़ार रुपये आप लोगों की फ़ीस लगेगी। और अगर हम देखिए गर्ल्स की अगर मैं बात करूँ कि ठीक है किसकी, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर आप लोगों से गर्ल्स की बात करता हूँ, गर्ल्स की मैं बात करूँ यहाँ पर देखिए एक मिनट, यहाँ पर अगर हम देखिए गर्ल्स की बात करें तो गर्ल्स में आप लोगों की जो फ़ीस लगेगी वो कितने लगनी है, तो आपकी जो फ़ीस लगेगी गर्ल्स में वो इक्कीस हज़ार रुपये लगेगी, ठीक है। कितनी लगेगी? इक्कीस हज़ार रुपये आप लोगों की। अगर आप लोगों को क्या, अगर आप लोगों को जो है मिल रहा है क्या गवर्नमेंट कॉलेज मिल रही है तो गर्ल्स की इक्कीस हज़ार रुपये और बॉयज़ की गवर्नमेंट कॉलेज मिल रही है तो आप लोगों की इक्यावन हज़ार रुपये फ़ीस लगेगी सिवाय एसएमएस के। बट एसएमएस की अगर बात करें तो मेरे प्यारे दोस्तों एसएमएस में आप लोगों को जो है, एसएमएस में आप लोगों को कितनी फ़ीस देना पड़ेगी, जीरो रुपये आप लोगों को फ़ीस देनी पड़ेगी। किसमें? एसएमएस कॉलेज में। चलो ये सारी बात हो गई।
अब हम बात कर लेते हैं कट ऑफ की। तो चलो देखो, कट ऑफ की मैं बात करूँ, सबसे पहले प्राइवेट कॉलेज की बात करेंगे, उसके बाद में गवर्नमेंट कॉलेज की भी बात करेंगे, ठीक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों सुनना, आप लोगों की जो कट ऑफ रहेगी, देखिए कट ऑफ की मैं बात करूँ तो देखो कट ऑफ आपकी क्या रहने वाली है। देखो कट ऑफ आपकी जो रहेगी उसकी अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो देखिए एक मिनट लिखिए, आपकी जो कट ऑफ रहेगी, अब देखिए कट ऑफ की मैं बात करूँ यहाँ पर, देखिए प्राइवेट कॉलेज की जो कट ऑफ है वो आप लोगों की जो जनरल की जो रहेगी कट ऑफ, जनरल की कट ऑफ की बात करूँ मैं प्राइवेट कॉलेज में, तो जनरल की जो कट ऑफ रहेगी प्राइवेट कॉलेज की वो 48 टू 52 रहेगी। इससे एक कट ऑफ आप लोगों की, एक या दो कट ऑफ आपकी ऊपर जा सकती है, बट नीचे नहीं आएगी। यानी कि 48 से 52 के मध्य आप लोगों की जनरल की क्या रहेगी, जो प्राइवेट कॉलेज की आप लोगों की कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है। ये एग्जैक्ट आप लोगों की कट ऑफ होगी। कल आपका जो है रिजल्ट भी आ जाएगा तो आप लोगों को पता चल ही जाएगा कि मैं गलत बता रहा हूँ या सही बता रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद में देखिए जनरल की तो यही कट ऑफ रहने वाली। और अगर हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात करें जनरल में तो 65 टू 72 रहने वाली है। गवर्नमेंट कॉलेज में आप लोगों की जो कट ऑफ रहने वाली है वो कितनी रहने वाली है, तो गवर्नमेंट कॉलेज में आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो 65 टू 72 आपकी कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है। जबकि अगर मैं बात करूं यहाँ पर ओबीसी की बात करूं तो ओबीसी में आपकी जो कट ऑफ रहने वाली है वो प्राइवेट कॉलेज की बात करूं तो 44 से 48 ही, 44 से 48 या 50 आप लोगों की जो है कट ऑफ रह सकती है। यानी 44 से 48 के बीच में आपकी कट ऑफ रहने वाली है प्राइवेट कॉलेज की। और गवर्नमेंट कॉलेज में आप लोगों की 62 टू 66 तक आपकी जो है क्या रहने वाली है, गवर्नमेंट कॉलेज में आपकी कट ऑफ रहेगी, ठीक है। अभी एसएमएस की मैं बात नहीं कर रहा, एसएमएस की भी हम बात करेंगे। इसके बाद में हम बात करते हैं किसकी, तो इसके बाद में देखिए, इसके बाद में हम एससी की बात करते हैं। तो एससी में जो आपकी कट ऑफ रहने वाली है वो एससी में कितनी रहने वाली है, तो एससी में आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो 40 टू 42 रहेगी। किसमें, एससी में 40 टू 42 आपकी कट ऑफ रहने वाली है, जबकि गवर्नमेंट कॉलेज में 58 टू 60 के लगभग आपकी जो है कट ऑफ रहने वाली है, किसकी, एससी की। और अगर मैं एसटी की बात करता हूँ, किसकी, एसटी की अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो एसटी की जो आपकी कट ऑफ रहेगी वो यही रहने वाली है forty two to forty two forty two और फिफ्टी एट टू सिक्सटी यहाँ पर ये आप लोगों की कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है, किसकी, गवर्नमेंट कॉलेज की। और यहाँ पर ये प्राइवेट कॉलेज की कट ऑफ रहने वाली है। तो यहाँ पर जो हमने बात की वो ये की कि आपकी जो कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है, तो यही आपकी कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है। इसके बाद में एक और बड़ी बात बता देता हूँ, देखिए अगर आप लोग जो है एससी और एसटी के हैं तो आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज ले रहे हैं तो आपकी जो है यहाँ पर आपको छात्रवृत्ति के थ्रू आपकी जो फ़ीस है वो रिटर्न हो जाती है। दिव्यांग भाई बहनों की भी यहाँ पर फ़ीस रिटर्न हो जाएगी और जो ओबीसी के अंदर जो बीपीएल के में आते हैं उनकी भी यहाँ पर फ़ीस जो है वापस रिटर्न हो जाएगी, ठीक है। तो यही थी अपनी एक cut off. Exact cut off यहाँ पर मैंने आप लोगों के सामने रख दी है कि आप लोगों की जो कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है, ठीक है। इसी से एक दो ऊपर हो सकती है। बता दूं कि यहाँ पर ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स हैं उनके यहाँ पर फोर्टी टू फिफ्टी या फिफ्टी फाइव के लगभग आप लोगों के जो क्वेश्चंस मेरे को पता है सही हो रहे हैं, इसलिए आप लोगों की जो कट ऑफ है वो यही जाने वाली है, ठीक है। और आप लोगों को जो है यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस जो गलत हुए हैं, यानी कि जितने भी जो आउट ऑफ सिलेबस जो क्वेश्चन आए थे उनका कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर थर्टी फर्स्ट को तो यहाँ पर जो है रिजल्ट आप लोगों का आ ही जाएगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम आप लोगों को एक अच्छी से अच्छी यहाँ पर जानकारी देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।